हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल में। सो दोस्तों, आज का जो वीडियो है उसमें मैं आपको एप्लीकेशंस यहाँ पे बताऊंगा, चार एप्लीकेशन जो कि आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगी और बहुत ही कमाल की और यूज़फुल है, ठीक है। तो ये आपके डिवाइस को कस्टमाइज़ करेंगी। तो कौन सी एप्लीकेशंस हैं, कहाँ से आपको मिलेंगी, कैसे आपने इंस्टॉल करनी है और काम क्या है, पूरा मैं आपको यहाँ पे डिटेल में बताऊंगा। तो मेरा वीडियो यहाँ पे पूरा देखते रहिए, ठीक है। और दोस्तों, अगर आप मेरा ब्लॉगिंग चैनल सब्सक्राइब करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो मैं ब्लॉगिंग चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ट्रिक कौन सी है मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको चार एप्लीकेशन है, उनका लिंक मिल जाएगा, लेकिन एप्लीकेशन कौन सी है, काम क्या क्या है, वो आपको मैं दिखा देता हूँ। पहला हमारा नोटिफिकेशन का, तो नोटिफिकेशन जी डाउनलोड करेंगे तो एम आई का यहाँ पे नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा, बिल्कुल ही क्लासिकली वर्क करेगा दोस्तों, यहाँ पे बिल्कुल ही अमेजिंग कर रहा है ना। मैं यहाँ से कर रहा हूँ क्लिक तो इस तरह ओपन हो रहा है, मैं इस तरह से क्लिक कर रहा हूँ तो इस तरह से पूरी नोटिफिकेशन यहाँ पे ओपन हो रही है, ठीक है। उसके बाद उसके बाद जैसे कि आप नोटिफिकेशन वगैरह ऊपर नीचे करते हैं, जैसे कि नोटिफिकेशन मैं नीचे कर रहा हूँ, ठीक है मैं, तो ये आपका स्टॉक नोटिफिकेशन पैनल है, ठीक है। तो ये हर एक एंड्रॉइड डिवाइस में रहता है, चाहे सैमसंग का हो, वीवो, ओप्पो, जो भी डिवाइस आप यूज़ करते हैं, तो आपका नोटिफिकेशन में ये सब आया रहता है। यहाँ पे फ्लाइट, टॉट, साउंड, ब्लूटूथ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको और भी चीज़ें यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, जैसे कि पबजी, बी जी एम आई, जैसे मैंने यहाँ पे बी जी एम आई यहाँ पे ऐड करके रखी हुई है, ठीक है। आप अपने हिसाब से कुछ भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं जो आपके पसंद के है, ठीक है। तो ये कैसे करना है सेट, इसके लिए भी आपको जो है एक एप्लीकेशन यहाँ पे डाउनलोड करनी होगी जिसका लिंक दे दूंगा मैं। लेकिन आप देखिए कि ये एप्लीकेशन बेसिकली वर्क कैसे करती है, आपको यहाँ पे दिखा लेता हूँ, ठीक है। तो इस तरह की ये एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने B G M, B G M I यहाँ पे मैंने ऐड करके रखी है, तो यहाँ पे प्लस वाले आइकन में यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर आपने ऐप चूज़ करनी है जो ऐप अपने शॉर्टकट में रखनी है, ठीक है। वो कैसे रखनी है वो भी मैं आपको बताऊँगा, ध्यान से देखना, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे कैमरा रख लेता हूँ, ठीक है। तो कैमरा, तो कैमरे के आइकन्स यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं, कौन से टाइप का यहाँ पे कैमरे का आइकन आपको जो पसंद है आइकन, ठीक है, वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मुझे ये पसंद है, ठीक है। तो उसके बाद नीचे मैं क्लिक कर दूंगा, क्लिक करने के बाद यहाँ पे कैमरा ऐड हो चुका है। तो अब आप नोटिफिकेशन पैनल नीचे करेंगे तो यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा, ऐसे नहीं मिलेगा। तो ये शो कैसे होगा, तो आपने ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करना है, ठीक है। क्विक एडिट बटन्स पे जाना है, यहाँ पे एडिट बटन्स पे जाना है, फिर आपने इस तरह स्लाइड करना तो आपको कैमरे वाला ऑप्शन यहाँ पे देख, देखने को मिल जाएगा। आपने सिंपली इसे उठाना है और यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है। कैमरे वाला या फिर आपको टाइल्स टू का मिलेगा, टाइल्स टू भी उठा सकते हैं यहाँ पे, कर दिया, डन। तो यहाँ पे कैमरा आ चुका है दोस्तों, यहाँ कैमरा आ चुका है। यहाँ पे क्लिक करूँगा तो मेरा नॉर्मली यहाँ पे कैमरा ओपन हो जाएगा, है ना। तो आप शॉर्टकटली तरीके से यहाँ से कैमरा ओपन कर सकते हैं, है ना कमाल की। उसके बाद और बताता हूँ यहाँ पे मैं, जैसे कि आप यहाँ पे और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, कैमरा ऐड किया, आप बी जी एम आई ऐड की, और भी चीज़ें यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं जो भी आपका फेवरेट रहेगा, ठीक है। उसके बाद एक और एप्लीकेशन है, ये भी इसी तरह वर्क करती है, लेकिन यहाँ पे आपको थोड़े और ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन मैंने ऑलरेडी यहाँ पे डाउनलोड करके रखी हुई है। तो इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे आप, ध्यान से देखना, ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पे आपने शॉर्टकट्स में जाना है, यहाँ पे शॉर्टकट्स में जाएंगे, कैमरा, कॉन्टैक्ट्स, लॉक स्क्रीन, जो भी आप सिलेक्ट करना चाहते हैं सिंपली आपने इनेबल करना है। जैसे मैंने इनेबल रखा हुआ है ना, कैमरा इनेबल, तो जैसे कैमरा मैंने इनेबल करना है, मैं यहाँ पे इनेबल टाइल पे कर दूँगा, कैलकुलेटर में से भी इनेबल टाइल पे कर दूँगा, ठीक है। और भी यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, ठीक है, जो आप अपने कस्टमाइज़ कर सकते हैं, अपने हिसाब से ऐप ऐड कर सकते हैं। यहाँ से इनेबल करके यहाँ पे कोई ऐप यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं कस्टमाइज़ करके, ठीक है, तो अपने हिसाब से आप कर लेंगे जैसे आपने करना है, ठीक है। तो यहाँ से आप कस्टमाइजेशन खुद कर सकते हैं। अलार्म का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है, अलार्म का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। तो इस तरह ये एप्लीकेशन ये वर्क करती है। उसके बाद मैं आपको यहाँ पे नेक्स्ट एप्लीकेशन यहाँ पे दिखाता हूँ। जैसे पहले मैंने आपको एम आई का नोटिफि-, एम आई का नोटिफिकेशन पैनल बताया था, अब मैं आपको आई ओ एस का नोटिफिकेशन पैनल यहाँ पे बताऊँगा। तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे रखा हुआ है, देख सकते हो आई ओ एस का नोटिफिकेशन पैनल यहाँ पे ओपन हो जाएगा, आई ओ एस कंट्रोल सेंटर हो रहा है ना, आई ओ एस कंट्रोल सेंटर। तो बहुत सारे लोग कमेंट्स कर रहे थे कि हमारे डिवाइस में वर्क नहीं करता, अभी हर एक डिवाइस में वर्क करेगा एम आई कंट्रोल सेंटर में। इसका लिंक भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन पे, आप इसे इंस्टॉल करके अपने डिवाइस में सेट कर सकते हैं। एम आई का कंट्रोल सेंटर इस तरह आएगा, ठीक है, है ना कमाल का। अब हम जो है लास्ट एंड फाइनल एप्लीकेशन के बारे में यहाँ पे बात करते हैं, तो वो कौन सी है। तो मुझे कमेंट आते हैं एज साइड एज, अ, जो है इस तरह ये पैनल है ना, तो ये कुछ डिवाइसेस में नहीं दिया जाता है जैसे सैमसंग के, तो मुझे कमेंट भी आते हैं, तो इसे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। मैं इसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन पे, तो आप इस साइड पैनल को भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो ये थी कुछ एप्लीकेशन जो मैं आपको बताना चाहता था। मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।